Hey everyone, this is Soyeb Aftab, welcome back to another video. और आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं NEET 2022 का Paper Analysis। और I know मैं थोड़ा सा लेट हूँ इस वीडियो को बनाने के लिए, बट मैं थोड़ा बीमार था तो इसलिए ये वीडियो जल्दी नहीं आ पाई। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यार आते हैं बायो पे, और बायो पे जो है मैक्सिमम लोगों को दिक्कत आई है यहाँ पे, जो कि मैक्सिमम सुनने में आया कि बायो काफ़ी लेंदी थी, बहुत सारे जो है स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस थे जो एज कंपेयर टू 2020 या फिर 21, जहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस एक बार में आप सिर्फ एक ऑप्शन पढ़ के टिक कर सकते थे, यहाँ पे ऐसा नहीं था। बहुत सारे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस, इवन कुछ असर्शन रीजन क्वेश्चंस भी इस बार के पेपर में देखे गए। तो ये जो प्रैक्टिस जो लोगों का जो छूट गया था एम्स, एम्स एग्जाम्स हटने के बाद। But all of this aside, bio इसलिए भी टफ लगा लोगों को क्योंकि बायो is where जहाँ पे मैक्सिमम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि वो अच्छा स्कोर करेंगे, क्योंकि मैक्सिमम लोगों का बायो ही स्ट्रांग होता है। आप नीट में uh, जो है नीट की फील्ड में आए हो इसलिए भी आए हो क्योंकि you know maths आपका या तो वीक होगा या फिर आपको मैथ्स पसंद नहीं होगा, तो आप बायो भी पढ़ते हो मेनली। मैक्सिमम स्टूडेंट्स का बायो स्ट्रांग होता है और बायो में ही वो एक्सपेक्ट करते हैं कि उनके अच्छे मार्क्स आएंगे, है ना। फिजिक्स केमिस्ट्री में उनको दिक्कत आती है, बट यहाँ पे जो है बाजी पलट गई क्योंकि बायो ही लेंदी आ गया। तो यहाँ पे मैक्सिमम लोगों को इस वजह से भी दिक्कत हुई क्योंकि आपके एक्सपेक्टेशंस हाई थे बायो से, बट आप बायो में डिसअपॉइंट हो गए क्योंकि पेपर लेंदी आ गया। एक चीज़ आप यहाँ पे डेफिनेटली पॉजिटिव कह सकते हो कि पेपर बाहर से नहीं आया, यानी बाहर से कोई क्वेश्चंस नहीं है। तो ये पिछले 2-3 साल से ये ट्रेंड चल रहा है कि जो है एनसीईआरटी के बाहर एक भी क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं। भले ही पेपर एनसीईआरटी के अंदर से आ रहा है, बट फिर भी इस बार एनटीए ने आपको समझा दिया है कि पेपर डिफिकल्ट हो सकता है अगर वो सिर्फ एनसीईआरटी से भी हो, यानी सारे के सारे क्वेश्चंस भी अगर एनसीईआरटी से हो तो भी जो है पेपर डिफिकल्ट बनाया जा सकता है, पेपर को लेंदी बनाया जा सकता है, पेपर में ज़्यादा स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस डाले जा सकते हैं, असर्शन रीजंस वाले क्वेश्चंस डाले जा सकते हैं, है ना। इस बार एक और चीज़ अगर आप नोटिस करोगे तो जो है अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स को मिला के भी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस बनाए गए हैं। यानी कि अगर आप देखोगे तो एक ही चैप्टर में एक कॉन्सेप्ट अगर स्टार्टिंग में दिया हुआ है, एक कॉन्सेप्ट अगर एंड में दिया हुआ है, तो उनको भी मिला के क्वेश्चंस बनाए गए हैं। इसके अलावा अलग-अलग चैप्टर्स में से उठा के अलग-अलग कॉन्सेप्ट मिला के स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस भी बनाए जाते हैं। तो यार यहाँ पे कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं तो, यानी आपको जो है दोनों कॉन्सेप्ट्स की तगड़ी पकड़ होनी चाहिए, यानी कि कोई भी कॉन्सेप्ट हो आपको उसकी तगड़ी पकड़ होनी चाहिए, तभी अगर एक दूसरे कॉन्सेप्ट के साथ उसको रिलेट करने की कोशिश की जाती है या उस पर बेस्ड कोई क्वेश्चन आ जाता है तो आपका जो है वो ईजिली सॉल्व हो जाएगा। और ये तभी हो पाएगा जब आप अपनी सेल्फ स्टडी के टाइम पे कोई भी कॉन्सेप्ट, कोई भी चीज़ को आप अधूरा नहीं छोड़ते हो। आपको पढ़ते वक्त कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी प्रॉब्लम अगर आप फेस करते हो, अगर आपने उसको इग्नोर कर दिया तो वो कॉन्सेप्ट आपका जो है आप उसको सही तरीके से समझ नहीं पाओगे और कंसेप्चुअल क्वेश्चन में आप अटक जाओगे। अगर आपने उसको रट लिया है तो फिर अगर आपको मान लीजिए कि आप कहाँ तक रटोगे, आपको वो लाइनें याद नहीं आएंगी, और अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो फिर वो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। आपके इसी सेल्फ स्टडी को और इफेक्टिव बनाने के लिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ एक ऐप जिसका नाम है फिलो। फिलो एक ऐसा इंस्टेंट लाइव ट्यूटरिंग प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आपको 60 सेकंड्स के अंदर अंदर एक्सपर्ट ट्यूटर्स के साथ कनेक्ट कर दिया जाता है, ताकि आप उनके साथ वन टू वन लाइव पढ़ाई कर सके। अच्छे मार्क्स आपके तभी आएंगे जब आपका एक एक कॉन्सेप्ट, एक एक क्वेश्चन आप सही तरीके से सही टाइम पे सॉल्व कर पाएंगे एंड आपके मन में कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। तो डाउनलोड करें फिलो ऐप और ट्यूटर्स से डायरेक्टली कनेक्ट करें, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। तो लेंदी पेपर का यही एक कैरेक्टरिस्टिक होता है, या फिर थोड़ा सा अगर उसको डिफिकल्ट बनाना चाहें, भले ही हमारा सोर्स मटेरियल एनसीईआरटी है, फिर भी अगर हम उसको जानबूझ के डिफिकल्ट बनाने की कोशिश करेंगे, अगर हम चाहेंगे कि यार क्वेश्चंस जो है वो ईजीली ना बने, तो हम ऐसा कुछ करते हैं कि हम कंसेप्ट्स को क्या करते हैं, कंबाइन करते हैं। तो यही देखा गया है इस बार के पेपर में भी काफ़ी हद तक। इसके बाद हम आते हैं फिजिक्स में। तो यार फिजिक्स जैसा कि आप देख ही सकते हैं, पॉइंट इज कि फिजिक्स मोर और लेस ईजी ही थी। स्टेटमेंट बेस्ड कुछ क्वेश्चंस थे, एनसीईआरटी बेस्ड कुछ क्वेश्चंस थे, बट जैसा कि नॉर्मली एक्सपेक्टेड भी था। तो फिजिक्स मोर और लेस 2021 जैसा ही था, या कुछ लोगों ने तो ये भी कहा है कि 21 से भी थोड़ा सा ईजी था। बट आप उसको ईजी मत कहो, क्योंकि अगर आप बाकी सब्जेक्ट्स को देखोगे तो काइंड ऑफ मोर और लेस वो बैलेंस हो गया था। तो हम आगे बात करते हैं फिजिक्स के अलावा, जैसे केमिस्ट्री की बात करते हैं। तो यार केमिस्ट्री थोड़ा सा आप कह सकते हो 21 जैसा ही था, बट इवन जैसे कि फिजिक्स जो है 21 से थोड़ा सा इजी कह लो, तो केमिस्ट्री 21 से थोड़ा सा हार्ड कह लो, ठीक है। यहाँ पे भी बहुत सारे जो फिजिकल केमिस्ट्री में अगर आप देखोगे तो बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं, स्टेटमेंट बेस्ड कुछ क्वेश्चंस है, एनसीईआरटी से उठाए हुए कुछ क्वेश्चंस है, नॉर्मली फिजिकल केमिस्ट्री में नहीं आते थे इतने क्वेश्चंस एनसीईआरटी से। और ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक ये सब मोर और लेस वैसा ही है जैसा नॉर्मली आता है।